Punjab information technology board PITB की जानिब से हिना अरशद मौजूद है। She is a regional head. अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to Meri Saheli.
वालेकुम अस्सलाम, thank you.
हमारे साथ नवीद अली मौजूद हैं, he is manager partnerships और PITB की जानिब से इन्होंने आज हमारे साथ एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज सीक्रेट शेयर किया है कि शी विंस ट्रेनिंग प्रोग्राम लेकर आ रहा है। शी से आप लोग समझ गए होंगे कि औरतों के लिए खसूसी प्रोग्राम है। तो मेरा सबसे पहले सवाल आपसे बनता है, मुझे ये बताइए, जब हम बात करते हैं शी विन ट्रेनिंग प्रोग्राम तो ये क्या है?
She Wins training program Punjab information technology board का एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें फ़ीमेल्स के लिए डिजिटल स्किल्स की ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है। इसमें डिफरेंट ट्रेनिंग कोर्सेज़ अवेलेबल हैं और इसका मकसद ये था कि ख़वातीन जो ऑनलाइन काम करना चाहती हैं उनको ऐसे प्लेटफॉर्म्स और ऐसी ट्रेनिंग्स प्रोवाइड की जाएँ जिसके ज़रिए वो रियल जो अथेंटिक प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर काम कर सकें। क्योंकि एक बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है कि ऑनलाइन अर्निंग के नाम पर बहुत ज़्यादा फ्रॉड रिपोर्ट होते हैं और पता नहीं होता कि किन प्लेटफॉर्म्स पे काम करना है।
ट्रू,
तो ये वो ट्रेनिंग्स हैं जिनके ज़रिए फिर आपको पता चल जाता है कि वाकई कौन सा काम अथेंटिक है, कौन से प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है और हम किस किस फील्ड में काम कर सकते हैं।
डेफिनेटली।
बिल्कुल
एंड नवीद, अगर मैं आपसे पूछूं तो ये जो शी विंस ट्रेनिंग प्रोग्राम है, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसका आगाज़ कैसे हुआ, कैसे सोचा कि चले ख़वातीन के लिए प्रोग्राम हमें स्टार्ट करना चाहिए?
एक्चुअली मैम, एक्चुअली इसमें हमने एक स्टडी की, क्योंकि पंजाब आईटी बोर्ड जो है वो स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में लीड कर रहा है। हमारे डिफरेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चल रहे होते हैं, हमारा इसमें एक्सपीरियंस है। उसी एक्सपीरियंस से हमें ये फीडबैक भी मिला और एक स्टडी के मुताबिक भी ये चीज़ कंफर्म हुई कि मेल और फीमेल में जॉब्स के लिए जब मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पे स्किल गैप जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका हुआ है। तो इसी गैप को फिल करने के लिए हमने ये Women Empowerment का एक प्रोग्राम शुरू किया कि वुमेन को भी जो स्किल गैप है उसको पूरा किया जाए। तो बैकग्राउंड इसका ये था कि वो गैप पूरा करना हमारा मकसद था, जिसके लिए हमने डिफरेंट डोमेन्स के अंदर बच्चियों को एम्पावर किया स्किल्स के थ्रू, ताकि उनको ये भी ना हो कि उनको बाहर जॉब्स के लिए स्ट्रगल करना पड़े, वो घर बैठे ही उस चीज़ को कमा सकती हैं और काम कर सकती हैं।
तो लड़कियां इन्वॉल्व हो रही हैं, वो इस चीज़ को मतलब ऑप्ट कर रही हैं?
जी एग्जैक्टली। और हमारी स्पेशलिटी है कि हम हैंड्स ऑन ट्रेनिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं। जो हमारे सेशंस होते हैं वो रिकॉर्डेड नहीं होते, वो ऑनलाइन इंटरेक्टिव अवेलेबल होते हैं। मतलब ट्रेनर्स के साथ आप डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे होते हैं और हैंड्स ऑन ट्रेनिंग कर रहे होते हैं और एक कोहोर्ट की शक्ल के ऊपर चल रहे होते हैं। तीस चालीस एक क्लास में बच्चे होते हैं, तो अब अगर कोई स्टेप है तो वो तमाम बच्चे उसको कंप्लीट कर रहे होते हैं, फिर ही अगले स्टेप के ऊपर जा रहे होते हैं।
फिज़िकल इन पर्सन ट्रेनिंग दी जाती है या ऑनलाइन?
मैम एक्चुअली दोनों में कर रहे हैं हम लोग, फिज़िकल भी ट्रेनिंग करवा रहे हैं और हम लोग ऑनलाइन भी करवा रहे हैं, ताकि क्योंकि शुरू में हमने इनिशियली स्टार्ट किया था फिज़िकल से, लेकिन फिर हमें पूरे पंजाब से, पूरे Pakistan से रिक्वेस्ट आ रही थी कि ये हमें भी अचीवेबल होना चाहिए, मतलब हम भी इसको कर सकें, तो फिर हमने इसको ऑनलाइन मोड के ऊपर भी ले गए हैं। और अब हम इंशाल्लाह फ्यूचर में डाउन द रोड हमारा प्लान है कि हम इसको डिफरेंट इदारों के साथ कोलैबोरेट करके यूनिवर्सिटीज़ में भी हम लोग इसके सेंटर्स बना रहे होंगे, इसका दायरा कार बढ़ा रहे होंगे।
ठीक। तो मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं शी विंस ट्रेनिंग प्रोग्राम की, जिससे आपने बताया कि कितनी क्लासेस का सेटअप आपने रखा है और ये जो है लाहौर में ही सिचुएटेड है या बाकी शहरों में कब तक इसका आगाज़ होगा और प्रॉपर कितना टर्म होती है?
इन ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है ये इनिशियली हमने लाहौर में अरफा आईटी टावर में इसको शुरू किया और हमारा जो कोहोर्ट का टाइम है वो है फाइव वीक्स। फाइव वीक्स की हैंड्स ऑन प्रैक्टिस कराई जाती है और उसमें हमने इनिशियली सिर्फ ई कॉमर्स से स्टार्ट किया। ई कॉमर्स में हम बच्चियों के स्टोर बनवा कर उनके प्रोडक्ट वगैरह उनको लिस्ट कराना, हंट कराना और फिर उनके कनेक्शन स्टैब्लिश कराना, उनको प्रोडक्ट की हंटिंग से लेकर उसकी डिलीवरी तक जितना भी प्रोसीजर होता है उसके ऊपर गाइड करना, ये हम क्लास में करवा रहे होते थे। जब हमने इसकी सक्सेस देखी तो हमें रिक्वेस्ट भी आई कि जी बच्चियों की चूँकि अर्निंग शुरू हो जाती है ड्यूरिंग द कोहोर्ट, उनको ऑर्डर्स आना शुरू हो जाते हैं, तो इसको एक्सपैंड करें। फिर हमने फर्दर इसमें चार डोमेन्स और ऐड, तीन डोमेन्स और ऐड की, जिसमें एक सोशल मीडिया मार्केटिंग है। आपको पता है सोशल मीडिया के बगैर तो आजकल कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई
राइट,
कुछ भी नहीं है।
इदारा, कोई बिजनेस भी नहीं चल सकता। देन हमने इसमें वीडियो कंटेंट क्रिएशन इसमें ऐड किया। जैसे अगर आप व्लॉगर बनना चाहते हैं, आप इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं, तो आप किस तरह का कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। फ़ीमेल्स के लिए स्पेशली वो इसलिए ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि वो अपना फेस नहीं शो करना चाहती हैं और डिफरेंट कैटेगरीज में वो वीडियोस बनाना चाहती हैं।
हम्म।
तो हमने इस तरह के मोड को एक इंट्रोड्यूस कराया है कि अगर आप अपना फेस रिवील नहीं करना चाहती तो आप फेसलेस वीडियोस बनाएं, उसमें आप किसी भी जितनी भी कैटेगरीज अवेलेबल हैं हम वो उनको बताते हैं। फिर उनको वॉइस ओवर करना, वीडियो की एडिटिंग करना, उसको किन किन प्लेटफॉर्म्स पे अपलोड कर सकती हैं, ये सारा कुछ हम उस ट्रेनिंग में सिखाते हैं। आफ्टर दैट हमने लोगो एंड ब्रांड डिज़ाइन किया। अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में एक्सपर्ट होना चाहते हैं तो आप उसमें भी ट्रेनिंग ले सकते हैं। और जब हमने फिर इसको अरफा टावर से इनिशिएट किया तो बहुत सारे लोगों के लिए लाहौर आना, यहाँ पर रहना मुश्किल था। ऑल्दो ख़वातीन आती थी हमारे पास रहीम यार ख़ान से, मुल्तान से, चकवाल से, काफ़ी दूर दूर से ख़वातीन आती थीं, लेकिन उनका फिर यहाँ पर स्टे करना और वो काफ़ी मुश्किल प्रोसीजर था।
हम्म।
फिर हमें जब रिक्वेस्ट आना शुरू हुई तो हमने एक तो इसको ऑनलाइन, जैसे नवीद साहब ने आपको बताया, ऑनलाइन मोड के ऊपर इसको स्टार्ट किया।
ठीक। ऑनलाइन इफेक्टिव ज़्यादा चल रहा है या फिजिकली जो क्लासेस बच्चे ले रही है वो ज़्यादा है?
हमारी क्वालिटी बोथ में सेम है क्योंकि हम बिल्कुल क्वालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते।
हम्म।
हमारे ट्रेनर इंटरेक्ट कर रहे होते हैं और हमारे जूम के ऊपर सेशन होते हैं जिसमें आप ट्रेनर से उसी टाइम क्यूरी कर सकते हैं और बिल्कुल हम रिकॉर्डिंग्स प्रोवाइड नहीं करते ताकि हमारी क्वालिटी इंश्योर रहे और जो आप क्लास में सीख रहे हैं उसको क्लास में ही आप प्रैक्टिस करें। आपने ऐसा नहीं है कि हमने आपको लेक्चर दे दिया और बस अब आप घर जाएं इसको प्रैक्टिस करें।
हम्म।
नो, विद इन द क्लास हम उसको प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं ताकि वहीं पर ही अगर कोई क्यूरी आई है, कोई इशू आया है तो ट्रेनर ऑन द स्पॉट उसको रिजॉल्व कर दे।
Wow, that's so amazing. And uh, Naveed, if I would ask you कि जो स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम है इसमें किस किस्म की ख़वातीन जो हैं इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकती हैं? फॉर एग्जांपल मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, टीनेजर्स हैं, तो ज़रा बताएं ताकि क्वालिफ़िकेशन लेवल क्या होना चाहिए ताकि जो लड़कियां हैं या बच्चियां हैं अगर वो इस फील्ड में आना
जी एग्जैक्टली।
हम्म।
चाह रही हैं, ऑनलाइन अर्निंग करना चाह रही हैं, तो आएँ, एनकरेज हों।
जी जी। अच्छा जी बिल्कुल ठीक। अच्छा मैम, इसमें हमने थोड़ा सा जो एजुकेशन की ब्रैकेट है वो हमने इंटर रखी हुई है ताकि बच्चियां जो भी या फीमेल्स जो भी ज्वाइन कर रही हों एटलीस्ट वो थोड़ा सा डिजिटली उनको मतलब नॉलेज हो उस चीज़ का, कंप्यूटर चलाना, ऑन करना और वो सारा कुछ उनको आइडिया हो।
हम्म। ओके।
ट्वेल्व ईयर्स ऑफ एजुकेशन है और age bracket is eighteen to forty five years. इसमें फिर हमारी स्टूडेंट्स भी कवर हो रही हैं, इसमें मैरिड और मैरिड के बाद वो फीमेल्स जो यूजुअली अपने कैरियर को बंद कर देती हैं या ख़त्म कर देती हैं आफ्टर मैरिज, तो उसको दोबारा रीस्टार्ट करने के बारे में सोच रही होती हैं, तो उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है कि दोबारा मैं अब कॉर्पोरेट जॉब में या किसी तरह मैं अर्निंग कैसे स्टार्ट करूं या house hold
हम्म।
Great idea,
income house hold income को कैसे इंक्रीज़ करूं। तो ये एक्चुअली उनको बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट करेगा। वो फीमेल्स जो कि घर से एक दफ़ा वो जॉब को या अपने उन्होंने पढ़ लिया और फिर शादी कर ली और दोबारा कहीं पे भी कोई अर्निंग नहीं कर रही या वो सोसाइटी में कंट्रीब्यूट नहीं कर रही, तो ये उनको बहुत ज़्यादा सूट करता है।
हम्म।
और एज वेल एज जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो यूनिवर्सिटी की बच्ची हैं, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं।
तो रेशियो क्या है ज़्यादा, यंग लड़कियां हैं, टीनेजर्स हैं या मैरिड हैं या क्या?
जी मैम, एक्चुअली रेशो तकरीबन इक्वल ही आ रही होती है, ज़्यादा यंग इसमें पार्टिसिपेट कर रही होती हैं। लेकिन आपको लास्ट कोहोर्ट का बताऊं कि एक हमें फ़ीमेल थी जिनकी 45 भी तकरीबन एज थी, वो टच कर रही थी हमारी ब्रैकेट को, और उन्होंने हमें ज्वाइन किया और वो अपने बेटे का लैपटॉप लेके आई और फर्स्ट टाइम उन्होंने ट्रेनिंग में अपने बेटे के लैपटॉप को ऑन किया, उनको हमने सारा सिखाया।
हम्म।
उनके लिए हमने स्पेशली एक टीचर असिस्टेंट को उनके साथ लगाया ताकि वो उनको हैंड होल्डिंग करता रहे। और माशाल्लाह at the end of cohort वो शाह आलमी से एक डिस्ट्रीब्यूटर के साथ हैंड बैग्स की तस्वीरें बना के, पेज बना के और वो ऑर्डर्स लेना शुरू हो चुकी हुई थी।
हम्म।
that's great. मुझे ये बताएं, आप लोग का जो प्रोसीजर है रजिस्ट्रेशन का, एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या है?
जी
क्या कोई इन्वेस्टमेंट है, शुरू में पैसे लगाने पड़ते हैं या आप खुद से भी कुछ प्रॉप्स जो है प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स को?
मैम, एक्चुअली इसमें एप्लीकेशन का प्रोसेस ये है कि आपने हमारा शीविंस का पेज है, वेबसाइट भी हमारी लाइव होने जा रही है, तो आप बच्चे वहाँ से हमें हमारी तमाम डिटेल्स भी वहाँ पे अवेलेबल हैं, डोमेन्स कौन कौन सी हैं, और बिल्कुल वहाँ से जाके तमाम लोग अप्लाई कर सकते हैं। शीविंस का पेज है, शीविंस, आप वहाँ से जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं।
जी, तो हिना, अगर मैं आपसे पूछूं कि आप लोग ऑब्वियसली काफ़ी एक साल हो गया, आपने बताया कि आप लोग ये रन कर रहे हैं, तो आप लोगों का जब तक का डाटा उसके अकॉर्डिंगली जो लेडीज़ हैं, ख़वातीन हैं, वो किस किस्म के स्किल्स ज़्यादा प्रेफर करती हैं सीखना, जो उनको लगता है कि उनको फ्यूचर में या उनके आगे करियर में हेल्पफुल रहेंगे?
हमारी जो चारों डोमेन्स हैं वो चारों ही इन डिमांड डोमेन्स हैं और इनमें अर्निंग का पोटेंशियल मौजूद है। हमने स्पेसिफिकली फ़ीमेल्स के लिए ये डोमेन्स प्लान किए हैं क्योंकि उनको जो चीज़ समझने भी आसा, में भी आसानी हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ों के ऊपर ख़वातीन जाना पसंद नहीं करती, थोड़ा ईजी टू अंडरस्टैंड हो तो ख़वातीन के लिए भी उसको समझना, उसको प्रोसीड करना ईजी होता है।
नहीं कर हम्म।
तो हमारी चारों जो डोमेन्स हैं वो बहुत इन डिमांड हैं। वीडियो कंटेंट क्रिएशन आजकल बहुत ज़्यादा डिमांडिंग में है। उसके बाद अगर हम सोशल मीडिया देखें तो उसको तो आप बिल्कुल कभी भी उसकी अहमियत से इनकार नहीं कर सकते। फिर अगर हम लोगो एंड ब्रांड डिज़ाइन देखें तो ग्राफिक डिज़ाइनिंग, हर चीज़ के ऊपर डिज़ाइन चाहिए आपको, चाहे आप एक लोगो बना रहे हैं, चाहे आप टी शर्ट बना रहे हैं या आप किसी बहुत बड़ी कंपनी के साथ काम कर रहे हैं। ई कॉमर्स है, उसमें अगर आपका बिज़नेस माइंड है और आप अपना ऑनलाइन बिज़नेस स्टैब्लिश करना चाहते हैं तो आप ई कॉमर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चारों ही ऐसी डोमेन्स हैं जिसमें अर्निंग का बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और ख़वातीन उसको ईजीली कर सकती हैं।
टोटल नंबर ऑफ स्किल्स जो आप लोग प्रोवाइड कर रहे हैं या प्रोग्राम्स ऑफर करते हैं ट्रेनिंग सिस्टम प्रोग्राम में शी विंस के, कौन कौन से हैं ऑल टुगेदर?
वही मैंने आपको बताया कि हम चार डोमेन्स या चार कोर्सेज़ कराते हैं जिसमें
इनके आगे आपने एक्सटेंड भी किए थे कोई वीडियो के, वीलॉगर के?
जी, उसी के अंदर हमारा जो पहला है ई कॉमर्स, उसमें हम ऑनलाइन बिजनेस स्टैब्लिश कराते हैं।
हम्म।
फर्स्ट वीक में ही आपका ऑनलाइन बिजनेस स्टैब्लिश हो जाता है। फिर फर्दर उसको आपने किस तरह से इम्प्रूव करना है, आपने उसके लिए कौन कौन सी सर्विसेज यूज़ करनी है, आपके मार्केट कनेक्शन स्टैब्लिश कराना, फिर उसके बाद प्रोडक्ट की सोर्सिंग आप कहाँ से कर सकते हैं, कोरियर सर्विसेज कौन से यूज़ कर सकते हैं, आपके पेमेंट गेटवेज क्या होंगे, ये पूरा का पूरा ई कॉमर्स में सिखाया जाता है। आफ्टर that जब हम सोशल मीडिया पे आ जाते हैं तो हमारा फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, जितने भी हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर आप मार्केटिंग किस तरह कर सकते हैं, कंपेलिंग कंटेंट किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, वो सिखाया जाता है। आफ्टर that जो हमारा वीडियो कंटेंट क्रिएशन है, आप किस किस कैटेगरी में जैसे फूड व्लॉगिंग कर सकते हैं, ट्रैवल व्लॉगिंग कर सकते हैं, इवन अब ख़वातीन ने तो जो उनके फैशन डिज़ाइनिंग या कपड़ों की डिज़ाइनिंग होती है उसकी वीडियोज़ वो बना रही होती है बना रही होती हैं, अपने बच्चों की वीडियोस बना रही होती हैं और वो डेली बेसिस पे अपलोड कर रही होती हैं। गुड सोर्स ऑफ अर्निंग उनका जनरेट हो जाता है डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे। उसके बाद लोगो एंड ब्रांड डिज़ाइन में ग्राफिक डिज़ाइन की स्ट्रेटजीज़, ग्राफिक उसमें जितने भी ग्राफिक डिज़ाइन के ऑप्शंस होते हैं, टूल्स होते हैं, उसमें विजुअल डिज़ाइन है, वो सारे सॉफ्टवेयर्स वगैरह आपको सिखाए जाते हैं।
तो ये बताइए, जब हम बात करते हैं राबिया, मैं भी यही सोच रही थी कि ये बहुत इंटरेस्टिंग है और हो सकता है कि इन फ्यूचर हम भी she wins training programme से कुछ ना कुछ ट्रेनिंग ले रहे हो, क्योंकि हर रोज़ आप कुछ ना कुछ नया सीखते हैं।
You are more than welcome.
तो ये बताएं, जब मैं बात करती हूँ क्वालिफिकेशन की, आपने कहा फाइव वीक्स का एक प्रोग्राम है, तो इज़ इट इनफ कि फाइव वीक्स में आप किसी भी स्टूडेंट को qualification, regardless of any qualification उसकी है, वो सीख जाता है?
जी।
क्योंकि अक्सर कोई स्टूडेंट्स आपके पास आते होंगे जिनकी इतनी बेसिक्स स्ट्रॉन्ग या फर्म नहीं होंगे, तो आप उनको कैसे केटर करते हैं?
हम लोग चूँकि इसमें हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं और जो चीज़ पढ़ाई जा रही है ना वो साथ साथ आपको प्रैक्टिकली भी करवाई जा रही होती है, तो उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ईजी हो जाती है। फाइव वीक्स को ना इसको हमने पायलट करके देखा कि बच्चों की अंडरस्टैंडिंग किस तरह से डेवलप होती है। Initially it was plan for four weeks, लेकिन फोर वीक्स में हमें लगा कि हमें एक वीक एक्सटेंड करना चाहिए, तो इसको हमने फाइव वीक्स का इसलिए क्योंकि कि हमने इसको वीक वाइज डिवाइड किया हुआ है कि पहले वीक में आपने क्या करना है, फिर उसके बाद जब आपका इनिशियल स्टोर या आपका इनिशियल जो आपकी कैटेगरी थी वो आपने सेलेक्ट कर ली है, आफ्टर that फिर आपने उसको डिज़ाइन किस तरह करना है, इंप्रूव किस तरह करना है, लास्ट वीक में फिर उसकी मार्केटिंग एंड ग्रोथ स्ट्रेटजीज सिखाई जाती हैं ताकि एक पूरा जो आपका मॉडल है उसको आप सक्सेसफुली फाइव वीक्स में अचीव कर सकें।
Okay, great. अच्छा नवीद, अगर ख़वातीन ये ट्रेनिंग प्रोग्राम ले लेती हैं, ये ज्वाइन कर लेती हैं, सीख लेती हैं, बहुत ज़्यादा हुनर उन्होंने सीख लिया, डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ उन्हें मिल जाती हैं, तो उसके बाद क्या उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ डिफरेंट हैं? ये स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम लेने के बाद क्या क्या फ़ायदा उन्हें हो सकता है?
मैम ऑफ कोर्स सबसे पहले तो फ़ायदा ये है कि उनको घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक लैपटॉप लाइफ लाइफस्टाइल शुरू हो जाएगा, जहाँ पे लैपटॉप ओपन किया उनका उनका जो है वो जॉब शुरू हो गई। तो सबसे पहले तो ये है कि डिजिटली एम्पावर किया जाता है और उनको घर बैठे ही वो लोग अपने फाइनेंशियली एम्पावरमेंट की तरफ जा रहे होते हैं। और ऑफ कोर्स एक वो स्टूडेंट जो कन्वेंशनल तालीम ले रहा है और एक वो स्टूडेंट जो आजकल की तालीम के हिसाब से चल रहा है, जो कि इन डिमांड स्किल्स हैं।
हम्म।
जैसे मैम ने पहले बताया कि हमारी चारों जो डोमेन्स हैं वो बहुत ज़्यादा इन डिमांड हैं।
हम्म।
ये जो वीडियो कंटेंट क्रिएशन की जो डोमेन है ये हमने रिसेंटली ऐड की है और ये ऑन डिमांड की है, क्योंकि हर कोई आजकल ये चाहता है कि जी हम लोग पैसे कमा लें और किसी तरह
राइट।
ऑनलाइन। हम्म।
ऑनलाइन अर्निंग शुरू हो जाए, हम चैनल बना लें और मोनेटाइज हो जाए, और इसमें इतना ज़्यादा स्कैम चल रहा होता है। तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने इसको थोड़ा सा, पंजाब आईटी बोर्ड की ये काविश है कि हमने आगे बढ़ के उस चीज़ की एक प्रॉपर ट्रेनिंग, एक सर्टिफाइड ट्रेनिंग करवाना शुरू की है। एक अच्छे हाई मतलब एक बड़े ज़बरदस्त ट्रेनर हैं जिनको हमने इंगेज किया इस काम के लिए, ताकि वो बच्चों को उस तरह ही ट्रेन कर रहे हों जैसे उनको ज़रूरत है इस चीज़ की।
जी अच्छा, अभी।